एक तरफ अमेरिका में राहुल गांधी ने बीजेपी और आरएसएस पर निशाना साधा तो देश में बीजेपी उन्हें देश विरोधी करार दे रही है। जवाब देने के लिए मेरे साथ Pawan Khera जी हैं, कांग्रेस पार्टी के मीडिया विभाग के प्रमुख। सर, बीजेपी कह रही है कि राहुल गांधी चीन का एजेंडा चला रहे हैं और देश विरोधी बातें कर रहे हैं विदेश की धरती।
चीन चीन का और संघ की तो दोस्ती सबसे किसी से छिपी नहीं हुई। चीन की मोदी जी से दोस्ती और रिश्ता किसी से नहीं छिपा गया। आ, मोदी जी क्लीन चिट देते हैं चीन को और एजेंडा हम चला रहे हैं, बताइए कैसे संभव है? पूरे देश के चारों तरफ जितने देश हैं उनमें आपने चीन को घुसने दिया, एजेंडा तो आप चला रहे हो चीन का। हाँ, संघ और भाजपा के खिलाफ बोलें तो इनको लगता है देश के खिलाफ बोल दिया। आप कब से देश के और धर्म के ठेकेदार बन गए? क्यों बनने दें हम आपको ठेकेदार?
सर, लेकिन राहुल गांधी ने भारतीय न्याय व्यवस्था, मीडिया, तमाम चीजों को एक तरीके से निशाने पर लिया। सवाल यह है कि आपकी लड़ाई अगर बीजेपी आरएसएस से है तो आप न्याय व्यवस्था और मीडिया, वो भी विदेश की धरती पर, सवाल क्यों?
अरे साहब, अपने ही डायस्पोरा से बात कर रहे थे ना, तो उनको आप अपना नहीं मानते। प्रधानमंत्री वहां जा जाकर कहते हैं हमें तो शर्म आती थी हिंदुस्तान में पैदा होने, क्यों कहते थे ऐसी बातें? क्यों कहने दी आप लोगों ने? और अगर देश की न्याय व्यवस्था, देश के मीडिया पे चर्चा उनसे कर रहे हैं और संघ को उनकी निंदा कर रहे हैं तो बिल्कुल ठीक कर रहे हैं, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी ने देश की न्याय व्यवस्था में भी घुसने की कोशिश की, देश के मीडिया में भी घुसने की कोशिश की, तमाम संस्थाओं को एक तरह से कैप्चर करने की कोशिश की। हम उसकी निंदा बिल्कुल हर जगह करेंगे, बार बार करेंगे।
ठीक है, इन सब के बीच सर कांग्रेस और aam aadmi party के गठबंधन को लेकर सस्पेंस कायम है। बारह तारीख जो है वो नामांकन की आखिरी तिथि है, चार दिन बचे हैं और अब तक तस्वीर साफ नहीं है कि गठबंधन होगा कि नहीं होगा।
अभी चार दिन बचे हैं ना, अभी चार दिन बचे हैं तो इतनी जल्दबाजी में क्यों है?
क्या आज इस पर तस्वीर कुछ साफ
सस्पेंस को और लंबा खींचिए। आजकल तो नेटफ्लिक्स का जमाना है, लंबे लंबे सीरियल्स चलते हैं, ये हमारे भी चलने दीजिए।
ये इसलिए क्योंकि सुशील गुप्ता जो aam aadmi party के प्रदेश अध्यक्ष हरियाणा के, वो कह रहे हैं कि शाम तक सभी सीटों पर उम्मीदवारों का ऐलान कर दिया जाए।
उनकी टिप्पणी पे तो आप उनसे पूछिए, क्यों कहा हमसे क्यों पूछते हैं?
ठीक है, शुक्रिया बात करने के लिए।